नमस्कारम सद्गुरू, मैंने कई लोगों को आदी योगी को चावल अर्पित करते हुए देखा है। चावल अर्पित करने का क्या महत्व है? क्योंकि हम गेहूं खाने वाले नहीं, चावल खाने वाले लोग हैं। इसका महत्व ये है कि अन्ह की भेट में एक खास गुण, एक खास त्रिप्ति होती है। इसलिए हम चाहते हैं कि लोग अपने हाथों से एक जीवित अन्ह भेट करें। ये जीवित है, ये जीवित बीज है। उन्हें भेट करना बहुत महत्वपूर्ण है। तो उन्हें जीवित अन्ह भेट करके त्रिप्ति मिलती है। और यहां, यहां रहने वाले बहुत से युवक और युफ्तियों ने जान बूच कर कुछ कमाई न करते हुए, खुद को अपंग बना लिया है। जिन में मैं भी हूँ। हम कुछ कमाते नहीं है। इसलिए हम इस पर गुजारा करते हैं। तो लोग यह भेट चड़ाते हैं और हम उसे प्रसाद के रूप में ग्रहन करके खाते हैं। यह अच्छा चल रहा है। इसके महत्व को कम अता किये। क्योंकि अपना भोजन खुद कमाने की ख्रमता को त्याग देना एक व्यक्ती के लिए बहुत हिम्मत की बात है। इसके लिए बहुत साहस चाहिए कि कोई ऐसी चीज नहीं है जिसे अपना कह सकें पर फिर भी आप राजा की तरह चलते हैं। इसके लिए बहुत साहस चाहिए। इसके लिए आपको ये मेरा है, वो मेरा है जैसी चीजों से बहुत ज्यादा कीमती कुछ खोर्जना होगा अपने भीतर कोई बहुत कीमती चीज इसलिए मैं जानबूच कर इस शब्द का प्रयोग कर रहा हूँ कि युवाओं ने और मैंने पूरी चेतनता में भोजन कमाने की अपनी क्षमता को त्याग कर खुद को अपंग बना लिया है यहाँ ये युवा अपना भोजन कमाने में असमर्थ नहीं है निश्चत रूप से नहीं है वो कहीं भी अपनी रोजी रोटी कमा सकते हैं मैं कहीं भी अपनी रोजी रोटी कमा सकता हूं ठीक है मगर हमने जान बूच कर वो अधिकार त्याग दिया है और लोगों की भेटों पर गुजारा करना चाहते हैं क्योंकि हमारा जीवन गुजर बसर की प्रक्रिया के लिए समर्पित नहीं है हम नहीं चाते कि हमारा समय और उर्जा अपने ही गुजारे में खर्च हो जाए तो लोग काफी दयालू और शांदार रहे हैं कि वो मुठी भर चावल भेट करते हुए इसका ध्यान रखते आए हैं हम इसके लिए हमेशा आभारी हैं